हेलो नमस्कार डियर स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, स्वागत है आप सभी का NEET SHASTRA पर। मैं हूं doctor Prateek Singh. Uttar Pradesh state counselling की रजिस्ट्रेशन जो है वो कल से स्टार्ट हो गई थी, लेकिन वेबसाइट में कल बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी। मैंने वीडियोस और शॉर्ट्स के माध्यम से हमारे चैनल में हमने आपको बताया था कि अभी अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। क्या दिक्कतें थी कि ईमेल आईडी की जगह पर आपका रोल नंबर शो हो रहा था और ये कई स्टूडेंट्स के साथ शो हो रहा था। तो इन सब दिक्कतों को छोड़ते हुए अभी जो है ये प्रोसेस जो स्टार्ट हो गई है। कल मैंने देखा यूट्यूब पे कई सारे लोगों ने उस पर वीडियोस बना दी और वीडियोस बना के दी पिछले साल की जो उन्होंने वीडियोस रिकॉर्ड की थी 2023 के लिए, उसको 2024 में भी सेम वीडियो को अपलोड कर दिया था। लेकिन यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पे आपको दिक्कतें आ सकती हैं, कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, मतलब जनरल से आप किसी भी कैटेगरी में जा सकते हैं, किसी भी कैटेगरी से जनरल में भी शिफ्ट हो सकते हैं। ये स्टेट काउंसलिंग में आपको ऑप्शन मिलता है। उत्तर प्रदेश जो है ये ओपन स्टेट है, यानी प्राइवेट काउंसलिंग, प्राइवेट कॉलेजेस के लिए जो स्टूडेंट्स काउंसलिंग कराना चाहते हैं वो भी इसी फॉर्म को फिल करके अपनी सारी की सारी चीज़ें जो है वो काउंसलिंग के थ्रू जा सकते हैं और अपना सीट जो है वो अलॉट करा सकते हैं। आपको वेबसाइट पे आ जाना है U P NEET dot G O V dot in. कुछ नहीं करना है, पहले आपको यूजी की काउंसलिंग है, फिर आपकी एमडीएस की काउंसलिंग है। यूजी की काउंसलिंग में आपको क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन फॉर स्टेट मेरिट। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको कोर्स सेलेक्ट करना है नीट यूजी काउंसलिंग 2024। अपना रोल नंबर डालिए नीट का, नीट का एप्लीकेशन नंबर, कैप्चा एंटर करिए और लॉग इन कर दीजिए। जैसे ही आप लॉग इन करोगे आपको ये पेज ओपन होगा, ये पेज आपको ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब इस पेज में आप देखो ध्यान से, यहाँ पे आपका रोल नंबर दिया होगा, नीट का रजिस्ट्रेशन नंबर दिया होगा, नीट का रैंक दिया होगा, नीट का स्कोर दिया होगा, आपका नेम लिखा होगा, father's name, mother's name, date of birth, gender और कैटेगरी। अब आप यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। जो आपने नीट के फॉर्म के टाइम पे फिल किया है सब कुछ सेम रहेगा, बस नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करना, आगे आ जाना। जैसे ही आप आगे आओगे आपको क्या क्या दिखेगा, देखो आपको माइनॉरिटी स्टेटस सेलेक्ट करना है। अगर आपका रिलीजन हिंदुइज्म है, हिंदू हो तो आपको इसको क्लिक करना है नॉट अवेलेबल पे। आ, इसके अलावा अगर कोई भी आपको, तो आपको उसको सेलेक्ट करना है, चाहे मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, सिख हो, जैन हो, ठीक है, कोई भी आपको रिलीजियस आप उसको सेलेक्ट करना है। और उसके बाद हिंदुइज्म में नॉट अवेलेबल करोगे तो यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं आएगा। बाकी अगर जिस भी आ, आप रिलीजियस ग्रुप में फॉल करते हो उससे फिर रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन आएगा, उसको आप अपने हिसाब से कर लेना। क्वालिफाइंग एग्जाम पास्ड फ्रॉम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। देखो इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे क्वालिफाइंग एग्जाम पास फ्रॉम, आपके सामने चार ऑप्शन आएगा। पहला ऑप्शन क्या है, high school and intermediate pass from UP, अगर टेंथ और ट्वेल्थ यूपी से हुआ है। High school pass from UP and intermediate pass from other than UP, मतलब टेंथ यूपी से हुआ और ट्वेल्थ कहीं और से हुआ। Intermediate pass from UP, high school pass from other than UP, twelfth UP से हुआ है और टेंथ कहीं और से हुआ है, और हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों यूपी से नहीं हुआ है। तो ये चार कैटेगरीज हैं। गवर्नमेंट कॉलेज के लिए काउंसलिंग करा रहे हो और यूपी डोमिसाइल के स्टूडेंट हो और टेंथ और ट्वेल्थ यूपी से ही हुआ है, तो आपको यही क्लिक करना है, हाई स्कूल या इंटरमीडिएट पास फ्रॉम यूपी, तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि तब भी कुछ कॉलेजेस मांग लेते हैं, लेकिन इसके बेसिस पे आप उनसे बोल भी सकते हो कि सर मेरा तो टेंथ और ट्वेल्थ यूपी से हुआ है तो डोमिसाइल की क्या ज़रूरत है, लेकिन कुछ कॉलेजेस मांगते हैं, इस बात का भी ध्यान रखना। बाकी जिन स्टूडेंट्स का अगर इनके अलावा कोई और कैटेगरी है और उत्तर प्रदेश स्टेट काउंसलिंग करवा रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए, तो आपको फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना मस्ट हो जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा ऑप्शन आएगा आपके पास कैटेगरी सेलेक्ट करने का, ठीक है, कैटेगरी और सब कैटेगरी। देखो पीछे आओ, ये रहा क्वालिफाइंग एग्जाम पास फ्रॉम, दूसरा है कैटेगरी और फिर सब कैटेगरी। कैटेगरी में आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, ये पांच कैटेगरीज हैं। सब कैटेगरी में फिर पांच सब कैटेगरीज, चार सब कैटेगरीज हैं, मतलब पीडब्ल्यूडी, एनसीसी, फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन, ठीक है। तो कैटेगरी और सब कैटेगरी आप दोनों सेलेक्ट करके चेंज भी कर सकते हो। मैं दिखाता हूँ कैसा आपको ये दिखेगा। ये देखो, category one reserve, backward class, OBC, schedule caste, schedule tribe और ईडब्ल्यूएस। और सब कैटेगरी में क्या क्या है, not available, not available, physically handicapped, ex army man, freedom fighter और नेशनल कैडेट क्रॉप्स। एनसीसी के लिए, फ्रीडम फाइटर के लिए, एक्स आर्मी मैन के लिए और फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए। एनसीसी सी सर्टिफिकेट वाले, फ्रीडम फाइटर कोटा वाले, एक्स आर्मी मैन और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए, ठीक है। उत्तर प्रदेश स्टेट काउंसिल में पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट्स को जो सेंट्रल से उन्होंने जो सर्टिफिकेट बनवाया है वही यहाँ पे मान्य होगा, ठीक है। तो कैटेगरी और सब कैटेगरी आपने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद फिर आपको एड्रेस डालना है, लाइन वन, लाइन टू, ठीक है, दो लाइन में एड्रेस डालना है, लाइन थ्री, ठीक है। पहले हाउस, फ्लैट नंबर, स्ट्रीट, मोहल्ला नेम, लोकेलिटी, एरिया, कैसे भी फिल कर दो, कोई दिक्कत नहीं होता इसमें। पिन कोड डाल देना, पिन कोड सही डालना। इसके बाद पिन कोड के बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, क्लिक करना है, स्टेट आ जाएगा, स्टेट का ऑप्शन आ जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट वहां से सेलेक्ट कर लेना है। फिर ईमेल आईडी डालना है। देखो यहाँ पे रोल नंबर दिखा रहा है ना बच्चे का, ये पहले से फीड था, इसको चेंज करके यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना, मोबाइल नंबर डाल देना, नोडल सेंटर सेलेक्ट कर देना, जो भी नियरेस्ट नोडल सेंटर होगा उसको सेलेक्ट कर देना। फिर क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स आपको डालने हैं, टोटल मार्क्स हंड्रेड हो जाएंगे, इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में जितने जितने मार्क्स आए हैं वहां पे आप फिल कर देना, ठीक है। अब देखो आगे चलो, फिर उसके बाद नीचे आओगे तो आपको पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे पासवर्ड के बारे में डिटेल्स दिए हुए हैं, ढंग से पासवर्ड क्रिएट करके कैप्चा एंटर करके सबमिट कर देना, ठीक है। जब इसको सबमिट करोगे बेटा, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे आ, नोडल सेंटर्स वाली चीज़ें हैं, ये सब आप देख रहे हो। कैप्चा डाल के सबमिट कर दोगे, जैसे ही सबमिट करोगे, हाँ कैटेगरी वाले बच्चों के लिए, जो भी बच्चे यहाँ पे कैटेगरी में कोई और सेलेक्ट करेंगे, OBC, EWS, SC, ST select करेंगे, तो उनको फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट के डिटेल्स डालने पड़ेंगे कि कहाँ से इशूड हुआ है, मतलब किस जिला से आपने सर्टिफिकेट बनवाया है, सर्टिफिकेट पे इशूड नंबर है।
हिंदी में बना रहता है, ठीक है, वहाँ पे दो चीज़ें लिखी रहती हैं, ठीक है, दो चीज़ें लिखी रहती है, हिंदी में लिखा रहता है, एक आपका लिखा रहता है पंजीकरण अनुक्रमांक और एक आपका लिखा रहता है सर्टिफिकेट के लिए अनुक्रमांक। तो जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको डालना है। पंजीकरण होता है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, मतलब जब आपने कैटेगरी सर्टिफिकेट बनवा रहे थे तो उसका एक रजिस्ट्रेशन नंबर था, वो आपको फिल यहाँ पे नहीं करना है, ठीक है, इस बात का ध्यान देना है। तो यहाँ पे सर्टिफिकेट में मतलब जैसे अगर ये आपका ओबीसी सर्टिफिकेट है, यहाँ पे दो नंबर लिखा रहेगा, नीचे वाला जो नंबर है वही आपको डालना है, मिला जुला के बात ये, ठीक है। फिर इशू डेट उस पर लिखा रहता है, वही यहाँ पे लिख देना है। सब कैटेगरी नॉट अवेलेबल था, ठीक है, चलो ये चीज़ आप समझ गए। जब ये आप सारी चीज़ें क्लिक कर दोगे, फाइनल सबमिट कर दोगे, तो पूरा आपका पेज खुल के आ जाएगा। आप सारी डिटेल्स अपनी चेक कर लेना, क्योंकि आप इसके बाद इसको एडिट नहीं कर पाओगे। तो सारी डिटेल्स चेक करके फिर आपको ईमेल पे और फ़ोन पे दोनों पे ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन कोड आएगा। मैंने जितनों का फॉर्म भरा है सब में सेम आ रहा है, मतलब ईमेल वेरिफिकेशन और मोबाइल वेरिफिकेशन दोनों सेम डिजिट आ रहा है, दोनों फिल कर देना, दोनों जगह पे कैप्चा डालना और फाइनल सबमिट कर देना। फाइनल सबमिट के पहले चेंजेस कर सकते हो, फाइनल सबमिट कर दिया तो आप चेंजेस नहीं कर सकते, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना। फिर उसके बाद देखो आ जाएगा you have successfully registered and your registration number is sent on mobile this and your registration email ID dash, ठीक है, नाउ अपलोड योर डॉक्यूमेंट. इतना जब आपने कर दिया तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और मोबाइल पे तुरंत मैसेज आएगा, मोबाइल पे मैसेज आएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर उस पर लिखा होगा। रजिस्ट्रेशन नंबर अपना नोट डाउन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आगे के लिए, ठीक है। अब बस क्लिक करना है अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे। अपलोड डॉक्यूमेंट्स पाओगे तो देखो इस तरह से जनरल वाले जो बच्चे रहेंगे उनके लिए कैटेगरी सर्टिफिकेट का ऑप्शन नहीं रहेगा, तो कैटेगरी सर्टिफिकेट 50 से 200 के बी होना चाहिए, इंटरमीडिएट सर्टिफिकेट 50 से 200 के बी और हाई स्कूल का भी 50 से 200 के बी। इसके अलावा एक ऑप्शनल सर्टिफिकेट है, अगर आपके टेंथ के रिजल्ट में आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन नहीं है तो आपको बर्थ सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा, जो कि ऑप्शनल है, जरूरी नहीं है। तीन डॉक्यूमेंट्स आपको जरूर सबमिट करनी है, टेंथ का, ट्वेल्थ का और कैटेगरी सर्टिफिकेट। जनरल वालों के लिए क्या होगा, कैटेगरी सर्टिफिकेट का ऑप्शन भी नहीं रहेगा। अपलोड करने का क्या तरीका है, अपना रिजल्ट एक टेबल पे रखना, फ्लैट सरफेस रखना, फोन पे अच्छी फ्लैश लाइट के साथ फोटो खींच लेना, उसको क्रॉप कर लेना, क्रॉप करने के बाद उसको WhatsApp पे सेंड कर देना। मैं देखो एकदम सिंपल तरीका बता रहा हूँ, फोटो खींचना, ठीक है, मोबाइल में। अब वो चार पाँच दस के बी पंद्रह, चार पाँच दस एम बी पंद्रह एम बी जैसा आपका फ़ोन का कैमरा होगा, ठीक है, एक हज़ार आठ मेगा पिक्सल का कैमरा होगा तो एक जी बी की फ़ोटो भी खींच सकता है, कितनी भी बड़ी फ़ोटो खींचे वो कोई दिक्कत नहीं है। फोटो क्या कोई भी साइज़ हो, फोटो को क्लिक करना, उसको क्रॉप करके किसी को भी WhatsApp पे सेंड कर देना। WhatsApp पे जब सेंड करोगे नॉर्मल फोटो की तरह, डॉक्यूमेंट बना के नहीं, नॉर्मल फोटो की तरह सेंड करोगे WhatsApp पे, तो अपने आप उसकी साइज़ जो है ना बहुत कम हो जाएगी, अपने आप उसकी साइज़ इसके बीच में आ जाएगी, पचास से दो सौ के बी के बीच में आ जाएगी अपने आप। नहीं आती है तो किसी वेबसाइट पे चले जाना, इमेज रिसाइजर डाल देना, ठीक है, एक गूगल पे जाना, इमेज रिसाइजर डाल देना, फोटो वहाँ पे अपलोड करना, और अपलोड करने के बाद जिस साइज़ में आपको चाहिए, पचास से दो सौ के बी लिखा हुआ है तो आप सौ के बी लिख देना, सौ के बी लिख देना, सौ किलोबाइट, और डाउनलोड कर लेना, वही फोटो अपलोड कर देना। नहीं तो WhatsApp पे सेंड करने से, मैंने तो किया है, सबका हो जा रहा है, तो WhatsApp पे आप जब इसको सेंड कर देते हो तो फाइल की साइज़ बहुत कम हो जाती है, और उसके बाद उसको वापस से मंगवा लेना, जिसको भेजा होगा तो वापस सेंड करवा लेना अपने फ़ोन पे और उसको अपलोड कर देना, लैपटॉप या कंप्यूटर से, फिर उसको WhatsApp से डाउनलोड करके अपलोड कर देना, ठीक है। तो ये तीनों फाइल बहुत आसानी से अपलोड हो जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है। जैसे ही आपका ये सारा चीज़ हो जाएगा, फिर आपको देखो ये पोर्टल ऐसे खुला रहेगा और यहाँ पे आपको लिखा रहेगा पे रजिस्ट्रेशन फीस। डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद आ जाएगा पे रजिस्ट्रेशन फीस, ठीक है। अभी देखो जैसे ही फॉर्म भरोगे तो यहाँ पे लिखा रहेगा document verification status not verified. Verify हो जाएगा, कुछ लोगों का तुरंत हो जा रहा है, कुछ लोगों को हो सकता है टाइम लग जाए, ठीक है। वेरीफाई होते ही आपको मैसेज भी आएगा कि आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो वेरीफाई हो गए हैं, और यहाँ पे स्टेटस भी आपको वेरीफाइड दिखाने लगेगा। पे रजिस्ट्रेशन फीस पे क्लिक करना है। अब देखो ध्यान से, मोड ऑफ पेमेंट, अब एसबीआई और इजी पे, ठीक है, दो यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट आपको दिया हुआ है, एसबीआई का पेमेंट गेटवे और आईसीआईसीआई का है। ध्यान से सुनना, पेमेंट में बहुत कंफ्यूजन होता है। एसबीआई वाले में जब आप क्लिक करोगे तो देखो आपको क्या दिखाएगा, एसबीआई में नेट बैंकिंग एसबीआई का या किसी और बैंक का नेट बैंकिंग यहाँ पे ऑप्शन है। दूसरा कार्ड पेमेंट में तो सिर्फ एसबीआई का state bank debit card, debit card देखो सबके पास होता है, क्रेडिट कार्ड सबके पास नहीं होता है, तो क्रेडिट कार्ड तो किसी भी बैंक का चलेगा, ठीक है, क्रेडिट कार्ड, लेकिन डेबिट कार्ड सिर्फ एसबीआई का चल रहा है यहाँ पे, ठीक है, स्टेट बैंक डेबिट कार्ड लिखा हुआ है, ये एसबीआई का पेमेंट गेटवे था, ठीक है। नीचे इजी पे आईसीआईसीआई का पेमेंट गेटवे, इस पे जब क्लिक करोगे इजी पे पे, अच्छा ठीक है, इसका मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है। इजी पे पे जब क्लिक करोगे ना, इजी पे पेमेंट गेटवे पे जब क्लिक करोगे और आगे प्रोसीड करोगे तो यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड का ऑप्शन आएगा किसी भी बैंक का, मोस्टली आपके पास डेबिट कार्ड होगा तो डेबिट कार्ड का ऑप्शन आएगा किसी भी बैंक का, और आप यहाँ से ट्रांसफर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि पेमेंट जो है वो हो सकता है एक आध बार फेल हो जाए क्योंकि हो रहा है, लेकिन पेमेंट हो जाएगा, ठीक है, परेशान नहीं होना, रजिस्ट्रेशन कर देना, हो सकता है पेमेंट अभी ना हो, थोड़ी देर बाद हो जाए। सुबह सुबह जिन बच्चों ने उठ के रजिस्ट्रेशन किया उनका रजिस्ट्रेशन आसानी से हो गया। तो इस तरह से आप उत्तर प्रदेश के स्टेट काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें किसी भी छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी अपडेट्स के लिए। एमसीसी के बारे में बता दूं, choice filling, चॉइस लॉकिंग जो है वो आज शाम पाँच बजे से होगी। That's all on this video, thank you so much.